सिवान में फिर से अपराधियों ने ठाय ठाय कर दिया गूंज उठा इलाका बिहार के सिवान से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है जहां सिवान जिले के आंदर थाना छेतर के आंदर बाजार इस्तित एक रेश्टोरेन में बैठे व्यक्ति को बाइक सवार अपराधियों ने गोली मार कर आसानी से रफुचकर हो गए है अपराधि बिलकुल फिल्मी अंदाज में बाइक सवार होकर पहुचे और अपना काम करके आसानी से वहाँ पर भाग गए अपराधियों ने इलाके में खलबली मचा दिया सोई हुई पुलिस को जगा कर अपराधी लहराते हुए फरार हो गए बताया जा रहा है कि व्यक्ति रेस्टोरेंट में बैठ कर कुछ खा रहा था तभी बाइक सवारा पराधियों ने दे दना दन गोली चलाना शुरू कर दिया जिससे उस व्यक्ति को गोली लगी हुई है घायल व्यक्ति को आननफानन में अस्पताल में भरती कराया गया जहां उसका अस्पताल में इलाज चल रहा है अस्थानिये लोग मदद से उस व्यक्ति को आंदर के रेफरल अस्पताल में भरती कराया यहां डॉक्टरों ने सिवान सदर अस्पताल रेफर कर दिया जिस व्यक्ति को गोली लगी है उनका पहचान गौरा निवासी बली राम सिंग के रूप में हुई है इस घटना के बाद आंदर थाना पुलिस घटनास्थल पर पहुँच कर मामले की जान से परताल में जुट गई है फिल्हाल उनका इलाज सिवान के सदर अस्पताल में चल रहा है पुलिस एक मामले को सुलजा नहीं पा रही तब तक दूसरा मामला तयार हो जा रहा है बदमाशों ने फिर से सिवान पुलिस को चुनौती देते विए इस घटना को अंजाम दिया अपराधियों में पुलिस का दर पूरी तरह से खत्म हो गया है अपराधिय अपने मन से घटना को अंजाम दे रहे है दिन हो या रात अपराधियों का जल्वा बरकरार दिख रहा है अपराधी अपने मन के साथ चल रहे हैं और पुलिस उन लोगों के पास तक नहीं पहुच पा रही है